तो बिल्कुल नए तरीके की इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए। ये snacks की रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी और आप इसे एक बार बनाएँगे, बार बार बनाना चाहेंगे, इतना ज़्यादा tasty बनता है। तो चलिए इस नए तरीके की snacks की रेसिपी को शुरू करते हैं। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए दोस्तों, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको इजीली मिल जाए। तो चलिए झटपट शुरू कर लेते हैं इसको बनाना।
तो इसे बनाने के लिए हम लोग पाँच आलू ले लेंगे जो कि उबले हुए हैं और इसे मैश कर लेंगे। और अब मैंने लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और आधा इंच अदरक ले लिया है और इसको हम लोग अभी क्रश करेंगे। और साथ ही चार हरी मिर्च भी इसमें डाल देते हैं। ज़्यादा तीखा खाते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं। और इसे क्रश कर लिया है, देखिए किस तरह का। और इसे साइड में रख लेते हैं। एक छोटा प्याज लेंगे और बारीक काट लेंगे। अब पैन में हम लोग डाल रहे हैं छः बड़े चम्मच तेल। रिफाइंड तेल मैंने डाला है और कटा हुआ प्याज जो है उसको इसमें डाल देंगे। तेल थोड़ा गर्म हो गया है, प्याज को डाल दें और ग्रेट किया हुआ एक गाजर मैंने ले लिया है, इसे भी डाल देते हैं। अब जबकि हमने प्याज और गाजर डाल दिया है तो हमें कुछ सेकंड तक इसे फ्राई करना है। तो कम से कम थर्टी सेकंड इसे चलाते हुए हम लोग फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम लोग इसमें फ्रोज़न मटर को डालेंगे। और फ्रोज़न मटर को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम लोग को थोड़ा ही पकाने से काम चल जाएगा। तो अब इसे हम लोगों को कम से कम एक मिनट तक कुक करना है। तो ऐसे चलाते हुए हम लोग इसे पकाएँगे एक मिनट तक। तो इसे चलाते हुए एक मिनट पका लें और उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स को और जो अदरक, लहसुन और मिर्च हमने क्रश किया हुआ था उसको इसमें डाल देंगे। और इसके बाद इसे हम लोग को फिर थोड़ी देर के लिए पकाना है। तो कम से कम 45 सेकंड तक के लिए आप इसे चलाते हुए पका लें ताकि अदरक लहसुन का कच्चा महक भी हट जाएगा। और उसके बाद इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे आधी छोटी चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे और धनिया पाउडर डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच, ज़ीरा पाउडर डालेंगे आधी छोटी चम्मच। और इन सबको हम लोग डाल चुके हैं और उसके बाद हमें थोड़ी देर फिर से इसे पकाना है ताकि मसालों की कच्ची महक हट जाए। तो बस थोड़ी देर इसे पकाएँगे ताकि कुछ सेकंड पका लेने के बाद महक हट जाएगा मसालों का कच्चा महक और उसके बाद आलू को डाल देंगे। तो आलू हमने मैश करके रख लिया था, जो पाँच आलू हमने उबले हुए लिए थे, सबको डाल करके हमें इसे अभी पकाना है कम से कम दो से तीन मिनट तक के लिए। तो चलाते हुए दो से तीन मिनट पकाएँगे और उसके पहले बीच में हम लोग डाल देंगे चाट मसाला। तो आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डाल दिया है और फिर थोड़ी देर पका लेते हैं।
और उसके बाद पका लेने के बाद इसे ठंडा करना है। ये देखिए पक चुका है और ठंडा करने से पहले इसमें एक चीज़ और मिलानी बाकी है दोस्तों, वो है धनिया की पत्ती। तो कटी हुई धनिया पत्ती इसमें डाल देंगे। धनिया पत्ती डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। इसको हम लोग मिला देते हैं अच्छे से और उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। स्टफिंग जब ठंडी हो जाएगी तो आगे का प्रोसेस हमें करना है। तो चलिए इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो अब चलिए बाकी की तैयारी करते हैं। तो एक बोल में मैं मैदा ले रही हूँ जो कि है डेढ़ कप। तो 180 ग्राम का ये कप है मेरा और इससे मैं डेढ़ कप मैदा ले रही हूँ और इसमें थोड़ा सा काला जीरा डाल रही हूँ। तो काला जीरा मैंने डाल दिया और इसके बाद तेल को ले लेंगे। तो तेल हम लोग ले रहे हैं एक चौथाई कप और चार बड़े चम्मच। तो एक चौथाई कप तेल मैंने लिया है एक कप मैदा के लिए और चार बड़े चम्मच तेल जो मैंने लिया है वो आधा कप मैदा के लिए। तेल को डाल देने के बाद हमें अच्छे से इसे मिक्स करना है कि पूरे मैदे में तेल बराबर मिक्स हो जाए। अच्छे से मसल मसल के इसे हम लोग मिक्स करेंगे और इसी से जो है मोयन बनेगा बहुत अच्छा, जिससे कि बहुत ही खास्ता हमारा snacks बनके तैयार होगा। तो अच्छे से मिला लीजिए इसे। ये देखिए मैंने मिला लिया है और इसे आप ऐसे मुट्ठी बाँध करके देखिए ये बन रहा है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं ये बन रहा है। तो इस तरह से हम पता कर सकते हैं कि हमारा मोयन बहुत ही सही पड़ा है। तो दोस्तों अब हमें इसे गूंदना है। तो पानी डाल करके अब हम लोग इसका डो तैयार कर लेते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाएं और जितना ज़रूरत है उस हिसाब से पानी मिला करके, जैसे आप लोग आटा लगाते हैं रोटी बनाने के लिए वैसे ही आटा जैसा लगाना है, बनाना है इसे। और इसे बहुत ज़्यादा हमें नरम नहीं कर देना है, बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं रखना है। तो देखिए कुछ इस तरह का मैंने तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं। और ऐसे ही आप भी गूंद लीजिए और उसके बाद इसे थोड़ी देर के लिए हमें ढक करके रख देना है ताकि ये सेट हो जाए। तो 20 मिनट के लिए इसे छोड़ देते हैं। तो तब तक हमारी स्टफिंग भी जो है वो ठंडी हो गई है। तो चलिए इसे हम लोग एक शेप देंगे और आप देखिए मैं कैसा शेप दे रही हूँ, ऐसा लंबा सिलेंडर जैसा शेप मैं इसको दे रही हूँ। तो हमारी जितनी भी स्टफिंग है और इनसे हमें बनाना है तो सारा ऐसे ही हम लोग ऐसा ही शेप देंगे और तैयार करके एक साइड रख लेंगे। तो चलिए सबको ऐसे ही बना करके तैयार कर लेते हैं।
तो दोस्तों मैंने तैयार कर लिया है और इसे हम लोग साइड में रख देते हैं, ज़रूरत पड़ेगी इसकी। तो अब अब हमने जो मैदा को गूंथ के रखा है उसे भी कुछ समय हो गया है। चलिए इसे थोड़ा सा मसल लेते हैं ताकि थोड़ा सा और नरम चिकना हो जाए और उसके बाद इसकी लोई बनाएँ। देखिए मैं इस साइज़ की लोई बना रही हूँ, बहुत छोटी लोई हमें नहीं बनाना है। और इसे हाथों से चिकना कर लेते हैं और चलिए इसे बेलेंगे। तो बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा डाल करके चलिए इसे हम लोग बेल के तैयार करते हैं। तो इस तरह से इसे मैं बेल रही हूँ, आप देख सकते हैं। और उसके बाद आप देखिए कि मैंने कितना मोटा इसको रखा है, आपको भी ऐसा ही रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो लगभग ये बेल लिया है मैंने और इसको अब मैं कट करूँगी। तो चाकू की मदद से हम लोग इसको कुछ इस तरह से कट कर रहे हैं। तो आप बड़े ध्यान से देखिए कि मैं कैसे कट कर रही हूँ इसको। पूरा ऊपर से मैं नहीं काट रही हूँ और नीचे तक पूरा मैं नहीं जा रही हूँ। देखिए कुछ इस तरह से मैं कट लगा रही हूँ और ऐसा ही कट लगा करके आपको तैयार करना है। और उसके बाद स्टफिंग को हम ऊपर के तरफ में रखेंगे जहाँ हमने कट नहीं लगाया है। स्टफिंग को ऐसे रख दिया है और अब थोड़ा सा पानी लेंगे ताकि इसे सील कर सकें। तो सील करेंगे ताकि जब हम लोग तेल में इसे फ्राई करने के लिए डालें तो स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर ना आए और बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो जाए बिना किसी परेशानी के। तो पानी लगा दिया है सब तरफ और इसे अब मैं मोड़ रही हूँ। तो मोड़ने का तरीका भी आप ध्यान से देखिए दोस्तों, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। कुछ इस तरह से हम लोग साइड वाला को दबा देंगे और इसे घुमाते हुए हम लोग नीचे की तरफ ला रहे हैं। थोड़ा सा पानी मैं यहाँ भी साइड में लगा दे रही हूँ ताकि कहीं से भी खुलने का चांस ना रहे। इस तरह से इसे दबाते जाएंगे साइड साइड से और इसे रोल करके लाते जाएंगे नीचे की तरफ। और अब आप देख सकते हैं कि ये कितना सुंदर डिज़ाइन इसका निकल करके आया है इसमें। देखिए जो कटिंग हमने की थी उसका डिज़ाइन कितना सुंदर यहाँ पे आ गया है। और ऐसे ही आपको सबको तैयार करना है। तो मैंने सबको तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं और कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है। तो जब ये फ्राई हो जाएगा खाने में भी बहुत tasty लगेगा। चलिए हम लोग तेल ले लेते हैं ताकि हम लोग इस snacks को फ्राई कर सकें। तो अब एक एक करके इसको गर्म तेल में डालना है, पर तेल को बहुत ज़्यादा गर्म हमें नहीं कर देना है। तेल को बहुत ज़्यादा गर्म कर देंगे तो अंदर तो कच्चा रह जाएगा, बाहर से जल्दी से ब्राउन हो जाएगा। तो ऐसा नहीं करना है। देखिए कैसे बुलबुले आ रहे हैं और इतना ही तेल गर्म में आपको snacks को तलना है। तो धीरे-धीरे बड़े आराम से इसे डालें।
और मैंने इतना डाल दिया है जितना कि मेरे पैन में आ गया। और उसके बाद थोड़ी देर के बाद ही इसे पलटेंगे, तुरंत हम लोग इसे नहीं पलटेंगे। तो थोड़ी देर पक गया है और अब मैं इसे पलट रही हूँ। तुरंत ना पलटें वरना खुल जाने का चांसेस रहेगा। तो इस तरह से थोड़ा पक जाने के बाद आप पलट दें और इसे दूसरे साइड में भी हल्का पकने दें। और दोस्तों आपको बीच-बीच में इसे उलट-पलट करना है। जब मैंने पहले नहीं पलटा था, थोड़ी देर के बाद पलटा था, लेकिन उसके बाद जब हल्का हल्का सब जगह से पक चुका है तो अब हमें बीच-बीच में इसे पलटते रहना है ताकि सब जगह सही कलर आए, एक समान कलर आए। अब आप देख सकते हैं कि ये सुनहरा और कुरकुरा हो गया है, इसलिए मैं इसे बाहर निकाल रही हूँ। एक एक करके इसे बाहर निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कितना सुंदर इसके ऊपर कलर आया है, बिल्कुल सुनहरा और बहुत ही क्रिस्पी बन गया है। तो चलिए निकाल लें और बाकी को ऐसे ही तल के तैयार कर लीजिए। और आप देख सकते हैं कि snacks हमारा बन के तैयार हो गया है। देखने में जितना सुंदर है, खाने में उतना ही tasty भी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आने वाली है ये रेसिपी। आप इसे किसी सब्जी के साथ सर्व कर सकते हैं या तो टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। ऐसे भी खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप अंदर से देख सकते हैं कितनी अच्छी से स्टफिंग जो है हमारी दिखलाई पड़ रही है। बहुत ही अच्छा कुरकुरा और बहुत ही tasty ये snacks बनता है। तो दोस्तों आप भी ट्राई करें रेसिपी को, और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा चैनल को। मेरे चैनल पर मिलेगी आपको बहुत सारी रेसिपी की वीडियो और केक से जुड़ी जानकारी चाहते हैं तो चैनल को तो ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि केक से रिलेटेड बहुत सी जानकारी चैनल पर है। तो मिलेंगे हम लोग फिर से ऐसी ही नई-नई और बहुत ही tasty रेसिपीज़ के साथ। Thank you.